विल्टम डिजिटल हेरिंगेट सेंटर आज बात करेंगे हम लोग किस तरह का हेरिंगेट इंडिया में कई कंपनीज इसे टॉक पे चल ली हैं कौन सी फेमस हैं और क्या-क्या कंपनीय मार्केट में अविलिबल हैं टो मैं बात सबसे पहले नं कंपणी की करूंगा इंडिया में लारजस्ट मार्केट हो बहुत अच्छा स्पेस बना रखा हिंडिया को हो उन्ड वर्लड-वाइड लॉल्ड हेरिंगेट सेंट्टे सेंटि इनमें से एक हेरिंगेट आता है इंडिया हेरिंगेट पर यह कि सुन्हें में आता है कि वाइडाख और शिगे मर्च कमपनी यह तो आप कोई भी ले सकते हैं 2nd Rek Phonak आता है Phonak आपका Switzerland का प्रांड होता है Madden Switzerland है उसके भी हर तरह के हेरिंगेट सारे है पहला आपका Signia हो गया Signia 2nd is Phonak 3rd is आपका Wai Dex 4th is your Rexton and Oticon हर तरह का हेरिंगेट मार्लकित में अवेलबल है यह ऐसे हरिंगेट है जो बहुत सालों से चला रहा है पहले Siemens आता था Siemens का नाम सिग्णिया है नाम का है या Turnover Change हो गया या Company Change हो गया जो कुछ भी है Siemens ने अपना सारा जो Turnover है सिग्णिया को रेफ़कर कर दिया तो आप Cygnia नाम से आता है Siemens का नहीं आता है तो आप अगर Siemens की ततालास में है तो you have the options आपके पास एक च्वाइस है Cygnia के लिए तो ये इसमें rechargeable, non rechargeable सब तरह के हेरिंगेट्स आते हैं और ये अच्छे हेरिंगेट्स हैं जो मार्केट में इस टाम अवैलेबल हैं Cygnia मैडन जर्मनी लिखके आता है Phonak Madden Switzerland, Widex is a Denmark, Auticon is a Denmark Resound आता है, Resound भी बहुत अच्छा हेरिंगेट है Resound Denmark, तो ये 5-6 हेरिंगेट्स कंपनीज हैं जिनका हम इंडिया में और Worldwide बहुत अच्छा मार्केट है इन में से आप अपने audiologist या मुझसे consult करके हेरिंगेट्स ले सकते हैं इसके लिए नीचे नमबर चल लाए, contact आप contact भी कर सकते हैं ये मैं बात कर रहा था कि आप कौन सी companies ले सकते हैं इंडिया में